अस्सलाम वालेकुम। प्रीवियस लेक्चर के अंदर हमने animals को on the basis of body layers classify किया था, जिसमें हमने देखा था कि डिप्लोब्लास्टिक animals ऐसे animals होते हैं जिनकी एम्ब्रियोनिक स्टेजेस में सिर्फ दो जर्म्स लेयर्स बनती हैं, यानी कि एक्टोडर्म एंड endoderm. जबकि triploblastic ऐसे animals होते हैं जिनकी एम्ब्रियोनिक स्टेजेस के अंदर थ्री जर्म लेयर्स बनती हैं, ectoderm, mesoderm and endoderm. Okay, आज के इस लेक्चर के अंदर हम क्लासीफाई करेंगे एनिमल को on the basis of body cavity. तो body cavity क्या है? यानी hollow स्पेस, cavity एक स्पेस को बोलते हैं। ओके, वैसे तो सारे ही animals की एम्ब्रियोनिक स्टेजेस में body cavity बनती है, जो ब्लेस्टूला, ब्लेस्टूला के अंदर जो body cavity होती है जिसे ब्लास्टोसील कहा जाता है। लेकिन जहाँ पर हम जिस body cavity की बात कर रहे हैं इसे coelom भी कहा जाता है। इसलिए हम कह सकते हैं classification on the basis of body cavity coelom. अब coelom क्या है? पहले तो आपने ये समझना है कि ये body cavity जो coelom है ये सिर्फ आपको triploblastic animals में मिलेगी। अब उसकी वजह क्या है? क्योंकि coelom को जब हम डिफाइन करते हैं तो coelom एक ऐसी body cavity है जो कि mesoderm टिश्यूज से बनती है, और आप जानते हैं कि डिप्लोब्लास्टिक animals के अंदर mesoderm टिश्यू नहीं होता या mesoderm सेल्स की लेयर नहीं होती, इसलिए ये coelom जो है ये सिर्फ आपको triploblastic animals में देखने को मिलेगी। ओके, coelom क्या है? ऐसी body cavity है जो कि mesoderm के सेल से डिराइव होके बनती है। अच्छा, अब ये जो coelom है यानी कि body cavity, इसकी बेसिस पर भी animals को तीन कैटेगरीज में क्लासिफाई किया गया है। यानी coelom की बेस पर animals की तीन क्लासेस हैं। पहली क्लास के animals कौन से हैं? जिन्हें acoelomates कहा जाता है, यानी जिनके अंदर body cavity नहीं होती। दूसरे आ जाते हैं हीमोसील्स, जिनके अंदर body cavity होती है बट वो ट्रू body cavity नहीं होती। और तीसरे आ जाते हैं coelomates, जिनके अंदर ट्रू body cavity मौजूद होती है। इन तीनों को हम डिटेल से देखते हैं, आइए। ओके, अभी तक हमने जो स्टडी किया था बॉडी लेयर्स और जितने भी मैकेनिज्म स्टडी किए थे वो इस डायग्राम के ज़रिए स्टडी किए थे, जिसमें हमने कहा था ये एक्टोडर्म है और ये endoderm है, ठीक है, और एक्टोडर्म और endoderm के दरमियान mesoderm के टिश्यूज़ लेयर्स बनाते हैं, ठीक है। अब let's suppose इस ब्लास्टूला या गैस्ट्रूला को हम ऐसे कट करते हैं, ठीक है, ऐसे कट करते हैं और ऐसे इसे फ्लिप करके सामने से देखते हैं। तो जब हम इसे ऐसे कट करके फ्लिप करके सामने से देखेंगे तो हमें ये एक्टोडर्म के सेल्स नज़र आएंगे, ठीक है, और ये दरमियान में endoderm की जो लाइनिंग है हमें नज़र आएगी, endoderm के सेल्स हमें इस तरीके से नज़र आ रहे होंगे, ठीक है। सो हमने इस स्ट्रक्चर को फ्लिप करके इस तरीके से देखने की कोशिश की है ताकि हमें coelom या body cavity आसानी से समझ आ जाए।
ओके, सो पहली कैटेगरी की तरफ चलते हैं। Coelom की बेस पर या body cavity की बेस पर animals की तीन क्लासेस हैं। पहली कैटेगरी आ जाती है acoelomates। Acoelomates का मतलब क्या है? ऐसे animals जिनके एम्ब्रियोनिक स्टेजेस के अंदर या बाद में भी ये coelom क्योंकि मॉडिफाई होती है, इसके अंदर बॉडी ऑर्गन्स वगैरह बनते हैं, तो ऐसे animals जिनके अंदर body cavity प्रेजेंट ना हो उन्हें acoelomates कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास एग्जांपल आ गई। ये एक लेयर है जिसे एक्टोडर्म कहा जाता है, ये अंदर वाली लेयर को endoderm कहा जाता है और इन दोनों के दरमियान की जो लेयर होती है सेल्स की उसे mesoderm कहा जाता है। अब कुछ animals ऐसे होते हैं जिनकी एक्टोडर्म और endoderm के डर्म के दरमियान जो लेयर है mesoderm की, वो कम्प्लीटली इस तरीके से आ, पूरे एरिया को कवर किए होती है और उसके अंदर कोई खाली स्पेस नहीं बनती, यानी ब्लास्टोसील का सारा एरिया mesoderm सेल्स क्या करते हैं, कवर कर लेते हैं और कोई खाली hollow स्पेस नहीं छोड़ते। इसलिए ऐसे animals कौन से होंगे, acoelomates होंगे, यानी इनके अंदर कोई body cavity नहीं बनती। और ये हमारे पास जो endoderm के सेल हैं ये डाइजेस्टिव ट्रैक बनाते हैं, जिन्हें हमने आर्केंट्रॉन का नाम भी दिया था। यानी हमने कहा था ये endoderm के दरमियान वाला जो रीजन है ये आर्केंट्रॉन है और ये मॉडिफाई होकर गट बना देता है, जिसे हम डाइजेस्टिव ट्रैक भी कह सकते हैं। ठीक है, हमारे पास जो acoelomates की एग्जांपल है उसमें प्लेनेरिया आ गया, ये हम पिक्चर में आप देख पा रहे हैं। ओके, अब सेकंड कैटेगरी है हीमोसील्स की। हीमोसील्स का और नेम है pseudocoelomates, यानी ऐसे animals जिनके अंदर coelom ट्रू coelom ना हो, cavity हो लेकिन वो ट्रू ना हो। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास ये एक्टोडर्म आ गया, ये अंदर endoderm की लेयर आ गई, ये दरमियान में ग्रीन कलर की आपको जो लेयर नज़र आ रही है ये कौन सी है, ये mesoderm की लेयर है। ओके, अब आप देख पा रहे हैं कि ये जो दरमियान में वाइट एरिया है ये cavity है, यानी ये hollow स्पेस है, इसमें फ्लूइड और एयर मौजूद होती है, इसे coelom कहा जाता है। बट क्योंकि ये वाली जो cavity है ये ट्रू cavity नहीं है, वो कैसे नहीं है लास्ट डायग्राम से आपको क्लियर हो जाएगा, तो इसलिए इस cavity को हम बोलेंगे हीमोसील और सीडोसील। सो ऐसे animals जिनके अंदर ये cavity मौजूद हो, hemocoel मौजूद हो, उन्हें हीमोसील्स और pseudocoelomates कहा जाता है। और इसकी एग्जांपल हमारे पास आ जाती है राउंड वर्म्स वगैरह। ठीक है, अब हम चलते हैं coelomates की तरफ, यानी ऐसे animals जिनके अंदर ट्रू body cavity मौजूद होती है। सेम हमारे पास ये एक्टोडर्म की लेयर आ गई, ये अंदर endoderm की लेयर आ गई और ये mesoderm की लेयर आपको नज़र आ रही है ग्रीन कलर में। अब आप देख पा रहे हैं mesoderm की लेयर एक्टोडर्म के अंदर मौजूद है और mesoderm की लेयर endoderm के बाहर भी मौजूद है। और ये जहाँ पर जो cavity बन रही है, hollow स्पेस बन रही है, ये mesoderm के सेल्स के दरमियान है। और जब mesoderm के सेल्स के दरमियान जो hollow स्पेस बनती है तो उसे हम coelom बोलते हैं और ऐसे animals ट्रू coelomates होते हैं, इसलिए इन्हें coelomates भी कहा जाता है। और इसकी एग्जांपल अर्थवॉर्म से लेकर ह्यूमंस तक जितनी भी कॉर्डेट्स और बहुत सारे फाइलम्स इसके अंदर आते हैं, तो हम बारी बारी उन्हें कवर करेंगे।
सो आपको इस डायग्राम के बाद ये हीमोसील की समझ आ चुकी होगी कि हीमोसील की जो cavity बनती है वो mesoderm के दरमियान नहीं बनती, यानी एक साइड पर तो mesoderm के सेल्स हैं लेकिन दूसरी साइड पर endoderm के सेल्स हैं और endoderm और mesoderm के दरमियान cavity बनती है, इसलिए ये hemocoel है। जबकि mesoderm और mesoderm के दरमियान जो cavity बने वो क्या होती है, ट्रू coelom होती है। सो होपफुली आपको लेक्चर समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए मुझे इजाज़त दें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।